Welcome to Banking Fevar YouTube channel. तो दोस्तों, आपने Banking Fevar YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको बैंक, फाइनेंस, एनबीएफसी और लोन रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे। तो दोस्तों, आज देखने वाले हैं Bank of Baroda से आप car loan kese le सकते हैं, क्या-क्या बेनिफिट है, क्या फीचर्स होते हैं, कितनी लोन मिलेगी, कितना ईएमआई रहेगा, प्रोसेसिंग चार्ज क्या रहता है, कौन सी कार पर कितना लोन मिलेगा। तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको car loan लेने के लिए आपको जो है कोटेशन ज़रूरी होता है। तो आपको है कोटेशन बनवा लेना है। जो भी आप जो भी शोरूम से जो भी कंपनी की कार लेना चाहते हैं उस कार का आपको कोटेशन होना ज़रूरी है। तो आइए दोस्तों, यहाँ पर देख लेते हैं कि कौन से कौन से डॉक्यूमेंट और क्या फीचर्स होते हैं। तो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं car loan. तो सभी लोगों का एक सपना होता है कि अपनी एक कार होनी चाहिए, एक घर होना चाहिए और अच्छा बैंक बैलेंस होना चाहिए। तो सभी को रहता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप अगर गाड़ी में स्पोर्ट कार परचेज करते हैं या एक्सयूवी लग्जरीज कार, तो यहाँ पर जो है नाइन्टी नाइन्टी परसेंट तक फंडिंग हो जाता है, यानी कि आपको न्यू कार में नाइन्टी नाइन्टी तक आपको मिल जाता है। बिजनेस, प्रोफेशनल, कॉरपोरेट जो भी है उनको भी ये लोन मिल पाता है। तो यहाँ पर देखते हैं कि क्या-क्या बेनिफिट है। तो दोस्तों, यहाँ पर देख लेंगे कि सबसे पहले जो Bank of Baroda में जो लोन दिया जाता है वो आपको car loan दिया जाता है, वो सबसे कम रेट पर दिया जाता है। यहाँ पर जो ड्रीम प्रोजेक्ट होता है, यानी कि आपको जो है अपने डिज़ाइन के मुताबिक आपको लोन करवाना है, फ्लेक्सिबिलिटी करवानी है, यानी कि रीपेमेंट, तो आप वो करवा सकते हैं। Bank of Baroda में आपको जो है क्विक प्रोसेसिंग, यानी कि आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं प्री अप्रूव लोन, और ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। उसमें आपको जो है मिनिमम डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं और स्पीडली डिस्बर्स यानी कि पेमेंट हो जाता है। और एडिशनल जो होता है लोन लेने के लिए वो forclose चार्ज भी नहीं देना पड़ता है, प्री पेमेंट पेनल्टी भी यहाँ पर नहीं लगती, पी एडवांस ईएमआई आपको नहीं पे करना है। तो यहाँ पर आपको हायर लिमिट मिलती है, यानी कि आपको सौ परसेंट तक आपको लोन मिल सकती है लग्जरियस कार या आपको जो भी कार लेना है, आपका ड्रीम प्रोजेक्ट है। उसके बाद यहाँ पर है आपको जो है जो भी पेमेंट करना है शोरूम की, तो यहाँ पर आपको लोन जितना भी डाउन पेमेंट करेंगे उसके बाद जो भी पैसा बचता है उस आपको लोन मिल जाती है।
उसके बाद यहाँ पर जो Bank of Baroda के पहले से सैलराइड या Businessmen, कॉरपोरेट, सेल्फ एम्प्लॉयड जो भी है उनको 25% प्रोसेसिंग फीस जो होती है उसमें रिड्यूसिंग कर किया जाता है, यानी कि जो Bank of Baroda के कस्टमर है उसमें उसको बेनिफिट दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। तो ये बेनिफिट थे, यहाँ पर फीचर्स है, यानी कि Bank of Baroda के ऑफर के अनुसार आप 90% तक लोन ले सकते हैं। उसके बाद रीपेमेंट आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, यानी कि 84 मंथ और आपको ईएमआई पे कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है जो कोई भी है वो लोन ले सकता है। मिनिमम एज जो है 21 होनी चाहिए और मैक्सिमम 70 साल होनी चाहिए। यहाँ पर प्रोसेसिंग चार्ज जो है जनरली 50 पैसा है प्लस जीएसटी आपको लगेगा। यहाँ पर लोन लेने के लिए सबसे अहम चीज़ होती है वो होती है सिबिल, यानी कि आपको 700 से प्लस सिबिल होगा तो आपको ये लोन मिल पाएगा। उसके बाद यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्या होती है, यानी कि ये लोन किसे मिल पाएगी, यानी ये जो लोन है Salaried Employees को मिलेगी, businessman, professional, farmers, director, private limited, public companies, proprietorship और जो Partnership Firms होते हैं उनको ये लोन मिल जाएगी। कॉरपोरेट में partnership, private limited, public limited, trust उनको भी। कार पर्पज आप cars, multi utility vehicle, XUV कोई भी आप कार ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर है रेट ऑफ इंटरेस्ट, यानी कि car loan में क्या इंटरेस्ट रेट है, प्रोसेसिंग फीस क्या होती है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया गया है रेट, तो यहाँ पर 8.15 रेट रहेगा car loan का, वो पर एनम रहेगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कौन कितना रेट रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं कि वापस से इंटरेस्ट रेट पर, तो यहाँ पर दोस्तों आपने देख लिया। और प्रोसेसिंग चार्ज क्या रहता है, तो प्रोसेसिंग चार्ज जो रहता है यहाँ पर आपको देख लेना है। यहाँ पर होम लोन, तो आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है। आप जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको car loan यहाँ पर दिख जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों प-, पचास पैसा लगेगा लोन अमाउंट का, और मिनिमम जो है पच्चीस सौ रुपये है और मैक्सिमम है दस हज़ार, यानी कि आपने अगर तीस लाख की भी लोन ली तो तीस दो साठ हज़ार रुपया आपको नहीं देना है, दस हज़ार ही देना है। तो ये बेनिफिट सबसे ज़्यादा होता है Bank of Baroda में। अगर और कोई private bank से आप लोन लेंगे तो आपको प्रोसेसिंग फीस जो होती है दो परसेंट देनी होती है। उसके बाद आपको टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई करनी होगी यहाँ पर। तो यहाँ पर Salaried पर्सन जितनी भी सैलरी होगी, यहाँ पर सैलरी होगी उसके अनुसार ये आपको ईएमआई रिड्यूसिंग किया जाएगा। यानी कि आपकी पचास हज़ार है तो साठ साठ जो होते हैं वो आपकी इनकम कंसिडर होगी। तो यहाँ पर लिमिट दी गई है कि इतनी होगी तो इतना तक ही लोन आपको मिलेगा, ईएमआई आपको दिया जाएगा। यहाँ पर मैक्सिमम लिमिट है सौ लाख तक ये लोन मिल पाती है। रिपेमेंट मार्जिन आपको दस परसेंट, यानी कि आपको जो भी लोन है उस लोन अमाउंट का दस परसेंट आपको जो है पहले डाउन पेमेंट के अनुसार देना है। सिविल स्कोर आपको जो है सात सौ से प्लस होनी चाहिए। एज लिमिट है ट्वेंटी वन, कोई एप्लीकेंट की अट्ठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज जो है वो सत्तर साल तक होनी चाहिए। हाइपोथिकेशन व्हीकल फाइनेंस, अगर आपको ये एचपी आपके जो भी कार ली हुई है उस पर आपको एचपी रहेगी, उस पर आपको Bank of Baroda का जो भी है नाम लिखकर आ जाएगा। प्री क्लोजर चार्ज नहीं है, इंश्योरेंस जो है आपको बैंक से दिया जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रेट ऑफ इंटरेस्ट साढ़े आठ परसेंट से साढ़े दस परसेंट तक मिल जाता है, वो आपको क्रेडिट और आपकी इनकम बेस पर दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर ट्रैक कंटिन्यूटी एप्लीकेशन भी कर सकते हैं और car loan एलिजिबिलिटी कैलकुलेटर भी यहाँ पर कर सकते हैं, यानी कि आपकी एलिजिबिलिटी है या नहीं है। तो यहाँ पर आपको दोस्तों कैलकुलेटर दिया गया है कि क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। और यहाँ पर हम देख लेते हैं कि car loan कैलकुलेटर। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो में बने रहिए आप। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आप कि ईएमआई कैलकुलेटर है, यानी कि आपने अगर यहाँ पर कर देते तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ईएमआई कैलकुलेटर यहाँ पर आ गया है। तो यहाँ से आप अगर लोन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर अपनी जो भी लोन लेना चाहते हैं वो एंटर कर लीजिए, यानी कि यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए तीन लाख रुपए कर दिए है। यहाँ पर रेट जो रखेंगे वो मिनिमम यहाँ पर आपको आठ पॉइंट पचास कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो रेट रहेगा वो आपको एंटर कर लेना है, यानी कि 25% तक ही आपको एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पर जो रेट है वो सात पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट ही रखेंगे। तो यहाँ पर टर्म कर लेंगे, यहाँ पर छः साल के लिए टर्म कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आपको कितना रीपेमेंट करना है, यानी कि तीन लाख रुपए का आप अगर लोन लेते हैं तो आपको पाँच हज़ार एक सौ इक्यावन रुपये आपको ईएमआई आएगा। और टोटल जो इंटरेस्ट है आप देख सकते हैं सत्तर हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये इंटरेस्ट जाएगा। आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।